हाय गाइस, बेटा अपन लोगों ने अब देख चुका है हमारा रैशनल नंबर इर्रैशनल नंबर क्या होता है। देखो याद है ना अपना क्या बात हुई थी, देखो अपनी बात ये हुई थी कि अगर रैशनल नंबर है तो वो दो फॉर्म के हो सकते हैं, कंसिडर डेसिमल वगैरह में, या तो टर्मिनेटिंग हो सकता है वो, या फिर नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग या रिकरिंग। ये, ये दोनों की दोनों जो थे डेसिमल फॉर्म में, ये क्या थे बेटा हमारे रैशनल नंबर थे। देखो अगर मुझे टर्मिनेटिंग नंबर है कुछ भी 1.23, अगर ये है मान लीजिए, इसको मुझे p by q format में कन्वर्ट करना है, सिंपल तरीके से इसको ऊपर नीचे 100 से मल्टीप्लाई करके करते थे, ये हो जाता था। बट सर अगर यही नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग नंबर है, मतलब कुछ मान लीजिए 1.23 बार है, तो अब इसको कैसे हम p by q form में कन्वर्ट करेंगे, वही चीज़ बेटा मैं आपको आज के सेशन में सिखाऊंगा। सेशन बहुत इंटरेस्टिंग है, सिंपल सा है बेटा, आपको मज़ा भी आने वाली है। तो प्लीज़ गाइस आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, सर क्या थोड़ा ध्यान दीजिएगा बेटा, ये क्वेश्चन आपको 2 से 3 मार्क के एग्जाम में आने के चांसेस बहुत हाई होते हैं, ठीक है। तो गाइस देखो पहले मैं आपको समझाऊंगा एक दो क्वेश्चन के थ्रू कि हम लोग करने कैसे वाले, कैसे हम लोग क्वेश्चन को अप्रोच करते हैं, फिर आप लोग क्या करोगे, आप लोग आगे क्वेश्चन खुद से सॉल्व करने की कोशिश करते जाओगे, ठीक है। चलिए पहले एक एग्जाम्पल देखते हैं। मैंने बोला अभी 0.5 बार को मुझे p by q format में रिप्रेजेंट करना है। तो देखो आप लोग क्वेश्चन ऐसा रहेगा, convert the following, convert the following into p by q form where p and q are integers का कुछ आएगा, उस चीज़ का आप लोग इग्नोर कीजिए अभी जितना भी रहता है। इसका मान लीजिए फर्स्ट सब पार्ट, ठीक है। अभी कुछ लिखना नहीं है आपको, न्यू पेज पे लिखना रहेगा जो भी रहेगा, अभी एक बार देख लीजिए। सबसे पहले मैंने बोल दिया 0.5 बार, मान लीजिए ये है। अब इसको मैं p by q format में कैसे करूंगा, तो गाइस प्लीज आप लोग समझिए प्रोसेस क्या होता है। सबसे पहले आपको 0.5 बार का मतलब क्या है वो लिखना पड़ेगा। वो इसके लिए कि आपको खुद को जब कैलकुलेशंस करना रहेगा तो आपके लिए ईजी होगा। तो समझाने क्या बोल रहा हूँ, थोड़ा मुझ पर भरोसा रखो बेटा। बेटा जैसे मैं सिखा रहा हूँ अगर आप लोग वैसे सीख लोगे तो फायदा क्या होगा आप लोगों को, आप लोगों को जब थोड़े हायर लेवल के क्वेश्चन आएंगे ना तब आप लोग खुद से कर पाओगे। तो इसलिए अभी आपको क्या करना है, जैसा मैं बता रहा हूँ एक बार के लिए आप देख लीजिए। पहले देखिए मैंने 0.5 बार का मतलब क्या होता है, ये तो 0.5555 ये डॉट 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 होता है, ये आपको पता है। अब देखो जो चीज़ दी हुई है उसको मैं x मान ले रहा हूँ, यानी इस चीज़ को मैं अभी के लिए x मान रहा हूँ। ये चीज़ तो बस मैंने मेरे खुद के अंडरस्टैंडिंग के लिए लिखी है। मैं क्या let x be equals to 0.5 bar, इसको मैंने इक्वेशन नंबर 1 मार्क कर दिया। बेटा अपन ऐसे equation 1, equation 2, equation 3, equation 4 वगैरह मार्क करते हैं चीज़ों में, सो that जब मुझे 4 पेज आगे, जब कई बार बड़े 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 मैथ्स से प्रॉब्लम होते हैं, 4 पेज आगे मुझे पिछले वाले पेज के कोई इक्वेशन को रेफर करना है तो उसका इक्वेशन का जो नंबर रहेगा वो मैं लिख दूंगा कि उस इक्वेशन को रेफर करते हुए मैं आगे ये चीज़ कर रहा हूँ। तो वैसे अभी तो वैसे बहुत छोटे छोटे रहने वाले, तो मैंने अभी यहाँ पे क्या लिख दिया, ये मेरा इक्वेशन नंबर 1 है, ठीक है। अब देखो मैं अब नेक्स्ट स्टेप क्या कर रहा हूँ, मैं इक्वेशन नंबर 1 को टेन से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ। तो ऐसा क्यों कर रहा हूँ, थोड़ा सा मुझे भरोसा रखो बेटा। आप लोगों ने इक्वेशन नंबर वन को टेन से मल्टीप्लाई किया, ये पूरा का पूरा मेरा इक्वेशन था, तो मेरा टेन से मल्टीप्लाई होता है, लेफ्ट हैंड साइड भी टेन से मल्टीप्लाई होगा, राइट हैंड साइड भी टेन से मल्टीप्लाई होगा। मतलब मेरा अगर x ten से मल्टीप्लाई हो गया तो वो क्या बन जाएगा बेटा मेरा टेन एक्स। अब देखो जीरो पॉइंट फाइव बार मेरा टेन से मल्टीप्लाई होगा तो क्या होगा, तो बेटा उसी लिए जो आप लोगों को कैलकुलेशन करने थे वो यहाँ सब देखेंगे। देखो जीरो पॉइंट फाइव बार का मतलब ये था, अब इसमें मैं टेन मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरा डेसिमल एक पोजीशन आगे चला जाएगा, तो वैल्यू क्या हो जाएगी मेरी five point five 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 five, यानी फाइव पॉइंट फाइव बार हो जाएगी बेसिकली, फाइव पॉइंट फाइव बार। इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू मार्क कर लिया। अब जो जो इक्वेशन मार्क किए सर, ये ना ये देखो एक ये वाला और एक ये वाला, ये दोनों इक्वेशंस को देखो और देखो क्या इनका डेसिमल सेम है क्या। तो मतलब क्या, देखो यहाँ पर डेसिमल पार्ट क्या था, पॉइंट के आगे फाइव बार था, हाँ यहाँ पर डेसिमल पार्ट क्या, तो ये भी पॉइंट फाइव बार था। क्या ये दोनों की दोनों डेसिमल सेम है क्या सर? हाँ सर लग तो रहे। हाँ बेटा देखो एक समझाता हूँ मैं आपको, टू पॉइंट एट बार और ट्वेल्व पॉइंट एट बार जो है इन दोनों के डेसिमल पार्ट सेम है, बट ये चीज़ अगर हमारा ट्वेल्व पॉइंट जीरो एट ये सिर्फ एट के ऊपर बार है तो अब डेसिमल पार्ट सेम नहीं है। देखो यहाँ पे एट बार था, यहाँ पे जीरो एट और एट के ऊपर बार है। तो मैं वही पूछा हूँ कि क्या ये इक्वेशन वन और इक्वेशन टू के डेसिमल पार्ट सेम है क्या? आपने बोला हाँ सर। तो बस बात खत्म, अपना बहुत ज़्यादा झंझट मारी खत्म हो गई। अब कुछ नहीं करना अपने को, अब अपन लोग बड़ी इक्वेशन माइनस छोटी इक्वेशन करेंगे। तो मतलब देखो ये हो गई मेरी सेकंड इक्वेशन, एक सेकंड, ये second equation minus first equation कर देंगे तो उससे क्या जाएगा, second equation minus first equation का मतलब क्या होगा, तो देखो लेफ्ट हैंड साइड में से लेफ्ट हैंड साइड सब्ट्रैक्ट होगा, टेन एक्स माइनस एक्स मतलब ten x minus one x is equals to right hand side में से राइट हैंड साइड सब्ट्रैक्ट होगा, तो देखो फाइव पॉइंट फाइव बार में से जीरो पॉइंट फाइव बार सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। चलिए ठीक है, अब देखिए ten x minus one x कितना होता है, तो वो तो नाइन एक्स होता है। चलिए ठीक है, अब देखिए five point five bar minus zero point five bar, अब देखो पूरा पूरा डेसिमल पार्ट सेम है तो वो तो कट गया, और फाइव माइनस जीरो कितना हो गया, फाइव हो गया। चलिए ठीक है, तो अब आगे क्या, अब देखिए ये नाइन एक्स की वैल्यू अगर फाइव हो गई है तो इम्प्लाइज एक्स की वैल्यू फाइव बाय नाइन होगी, और मेरा एक्स मैंने क्या एक ओरिजिनल क्वेश्चन को ही ये जो था इसी को मैंने एक्स माना था तो मैं लिख दिया, इसका मतलब क्या हो गया जीरो पॉइंट फाइव बार जो था उसकी वैल्यू फाइव बाय नाइन हो गई है। सर हम कैसे मान ले यही हुई है, चलो आप लोग डिवाइड करके तो देख ही सकते हो, मैं आपको कैलकुलेटर से दिखा देता हूँ एक बार। फाइव डिवाइड बाय नाइन, देखो zero point five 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 आ गया, तो एक आखिरी में सिक्स है ना बेटा, उसने राउंड ऑफ कर दिया, ठीक है, आप लोग राउंड ऑफ नहीं कर रहे हो तो देखो ये आपका आ गया। सर समझा पर बहुत अच्छे से नहीं समझा, तो एक और बार देखो, ठीक है। सबसे पहला स्टेप क्या था मैंने आपको, सबसे पहले इसको एक्सपांडेड वर्जन में लिख दो, तो जीरो पॉइंट फाइव बार का एक्सपांडेड वर्जन क्या है बेटा मेरा, वो है zero point five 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 dot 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 dot. फिर मैंने क्या किया, मेरा जो क्वेश्चन दिया था उसको मैंने एक्स मान लिया, तो let x be equals to zero point five का बार, अच्छा देते हैं, ठीक है। फिर क्या किया, इसको इक्वेशन नंबर वन मार्क कर दिया। फिर इक्वेशन नंबर वन में मैंने टेन को मल्टीप्लाई किया, देखिए वन मल्टीप्लाइड बाय टेन, तो सर लेफ्ट हैंड साइड भी टेन से मल्टीप्लाई होगा, राइट हैंड साइड भी होगा, तो सर ये हो गया ten x is equal to zero point five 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 को टेन से मल्टीप्लाई किया तो क्या बन गया five point five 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 यानी फाइव पॉइंट फाइव बार बन गया। इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू मार्क कर दिया। अब देखा क्या ये दोनों इक्वेशन के डेसिमल पार्ट सेम थे क्या, तो मुझे मिल गया यस थे, तो कुछ नहीं, फिर मैंने बड़ा वाला माइनस छोटा वाला कर दिया। देखिए बड़ा इक्वेशन माइनस छोटा इक्वेशन, तो उससे क्या हो गया ten x minus one x is equal to five point five bar minus zero point five bar. तो यहाँ से आंसर आ गया मेरा नाइन एक्स, यहाँ से आंसर आ गया बेटा मेरा फाइव पॉइंट जीरो या फाइव। तो इम्प्लाइज मेरे एक्स की वैल्यू कितनी हो गई फाइव बाय नाइन, और मेरा एक्स क्या माना हुआ था, तो एक्स था zero point five bar is equal to five by nine. तो गाइस अगर आप लोग देखोगे आपको नहीं लग रहा है ये हमारा जीरो पॉइंट फाइव बार जो था पी बाई क्यू फॉर्मेट में आ गया, सिंपलेस्ट फॉर्मेट में भी है, तो अपने को काटा पीटी करके उसको छोटा पोटा करना नहीं पड़ रहा है। तो बस ये आ गया बेटा मेरा आंसर। समझा है क्या हुआ गाइस? देखो मुझे पता है फर्स्ट टाइम में आप खुद से करने के लिए बहुत मेहनत लग जाएगी, पर एक बार ट्राई करो, थोड़ी बहुत गलतियां करोगे बिल्कुल चल जाएगा। एक बार ट्राई करो क्योंकि अगर ये जम गया तो आगे का आपको बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है। पॉज करो बच्चा लोग इसको और एक बार खुद से ट्राई कर लो। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, इसी का बी सब पार्ट। ये वाला एक बार मैं खुद से करके दिखा रहा हूँ, फिर आपको नेक्स्ट वाला करने दूंगा, ठीक है। वन पॉइंट थ्री बार, ठीक है। अब देखो सोल्यूशन गाइस, तो वन पॉइंट थ्री बार का मतलब क्या हो गया one point three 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 three. बेटा देखो स्कूल में शायद से ये स्टेप आपको ना लिखा है, मैं इसलिए लिखवाता हूँ कि आपको जो भी कैलकुलेशन करना पड़ता है फिर आप यहाँ पे आके देख के कैलकुलेशन करने के लिए आपको ईजी हो जाता है। चलिए ठीक है, फिर हमने लिखा let x be equals to one point three bar, जो क्वेश्चन में दिया उसको एक्स मान लिया, इसको इक्वेशन नंबर वन बोल दिया। इक्वेशन वन को मैंने टेन से मल्टीप्लाई किया, ठीक है सर। तब देखो ये एल एच एस में टेन मल्टीप्लाई हो गया ten x, R H S में टेन मल्टीप्लाई हो गया one point three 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 में टेन मल्टीप्लाई अगर हुआ है तो डेसिमल एक पोजीशन आगे गया है, मतलब thirteen point three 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 three, मतलब थर्टीन पॉइंट थ्री बार। ये बच्चा लोग मेरी इक्वेशन नंबर टू हो गई है। अब क्या देखा क्या इन दोनों जो इक्वेशंस आई है इनका डेसिमल पार्ट सेम है क्या? तो सर देखो ये पॉइंट थ्री बार है, ये भी पॉइंट थ्री बार है, हाँ सर, तो क्या बड़ी इक्वेशन माइनस छोटी इक्वेशन, ठीक है सर, बड़ी इक्वेशन माइनस छोटी इक्वेशन किया। देखो L H S minus L H S, आप वन एक्स लिखो या एक्स लिखो चल जाएगा, is equal to thirteen point three bar minus one point three bar. देखो ये हो गया मेरा नाइन एक्स, ये हो गया बेटा मेरा ट्वेल्व पॉइंट जीरो मतलब ट्वेल्व, तो इम्प्लाइज एक्स की वैल्यू कितनी हो गई मेरी ट्वेल्व बाई नाइन, थ्री से कट रहा था तो हो गया फोर बाई थ्री, तो इम्प्लाइज मेरा 1.3 बार जो था उसकी वैल्यू मैं p by Q format में 4 बाई थ्री लिख लिया। किसी को भरोसा नहीं है तो देख लो एक बार के लिए, 4 डिवाइड बाई थ्री की वैल्यू देखो one point three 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 यानी वन पॉइंट थ्री बार हो रही है। समझा गाइस? कंपेरेटिवली ईजियर लगा पिछले वाला एक बार आपको समझ में आ रहा था धीरे धीरे, ये अब आप लोगों को ज़्यादा अच्छे से समझ होगा। तो गाइस इसको पॉज करो और खुद से ही सॉल्व करो। अब गाइस देखो आप लोग नेक्स्ट वाले बात है सी वाले पे 7.1 बार, ये वाला क्वेश्चन आपको पहले खुद से सॉल्व करके मुझे देना है, ठीक है। तो चलिए इसको पॉज कीजिए 7.1 बार को और मुझे सॉल्व करके आंसर दीजिए। चलिए अब देखते हैं सोल्यूशन। I hope आप लोगों का आंसर मेरा आंसर मैच हो जाए। देखिए वैसे 7.1 बार की वैल्यू हो जाएगी 7.1111, ऐसे चार ही नहीं पाँच छः भी लिख सकते हो, इतना लिखा मैं, ये डॉट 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 डॉट। फिर क्या कहना है, let x be equal to 7.1 bar, इसको बच्चा लोग मैंने इक्वेशन नंबर 1 मान लिया। फिर इक्वेशन नंबर 1 को बेटा मैंने 10 से मल्टीप्लाई किया तो ये बन गया ten x is equal to, ये डेसिमल एक प्लेस आगे गई तो 71.1 बार, इसको इक्वेशन नंबर 2 मान लिया। तो अब क्या डेसिमल पार्ट सेम है का चेक किया तो हाँ सर देखिए यहाँ पे भी पॉइंट वन बार, यहाँ पे भी पॉइंट वन बार, तो बढ़िया हो गया। तो बड़ी इक्वेशन माइनस छोटी इक्वेशन किया तो देखिए ten x minus one x is equals to seventy one point one bar minus seven point one bar किया तो बेटा ये हो गया मेरा नाइन एक्स और ये कितना हो गया बच्चा लोग मेरा 64 हो गया बेटा, ठीक है। अब क्या इम्प्लाइज एक्स की वैल्यू हो गई सिक्सटी फोर अपॉन नाइन और एक्स क्या था बेटा मेरा सेवन पॉइंट वन बार था, उसकी वैल्यू हो गई सिक्सटी फोर अपॉन नाइन। भरोसा नहीं है तो देख लो सिक्सटी फोर अपॉन नाइन की वैल्यू सेवन पॉइंट वन बार हो गया है, समझा। तो देखो वैसे आप एग्जाम में बैठ के पागलपना मत करना कि वापस से कैलकुलेट करें सिक्सटी फोर बाई नाइन अपना ला रहा है कि नहीं ला रहा है, बट मान लो अगर आपका टाइम है, आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा आपके आंसर के ऊपर, तो कुछ नहीं, यहाँ पे फट से आना सिक्सटी फोर नाइन, नाइन सेवन था सिक्सटी थ्री, ये वन डेसिमल लाया जीरो, ये पॉइंट वन था माइनस नाइन, ये वन, ये जीरो, ये लाया डेसिमल जीरो, ये वन था माइनस नाइन, ये वन जीरो, हाँ सर वही आ रहा है सेवन पॉइंट वन बार, तो हाँ हो जाएगा, ठीक है। तो गाइज ये तरीके से आप अपना आंसर सही है या नहीं आप चेक कर सकते हो। वैसे I am hoping कि आप लोगों ने जब ये खुद से किया था तब आपका आंसर मैच हुआ था, नहीं हुआ था गलती से भी तो प्लीज़ आप लोग इसको सॉल्व कर लीजिए। Now guys थोड़े से और इम्प्रूव्ड वर्जन पे जा रहे हैं अब हम लोग, ठीक है। तो इसको देखिएगा आप लोग, तो इम्प्रूव्ड वर्जन का मतलब क्या है, देखिए अभी शायद डी वाला सब पार्ट है, I am not wrong, 5.12 और दोनों के ऊपर बार है, 1 के ऊपर बार है या 2 के ऊपर नहीं, दोनों के ऊपर बार है। वैसे सिर्फ 1 के ऊपर बार हो नहीं सकता था, आखिरी वाले पे तो रह गई, तो 1 2 के ऊपर बार है। पहले तो अपन इसका एक्सपांशन देखते हैं क्या होता है। तो देखिए सर 5.12 बार का मतलब होता है 5.12 12 12 12 चलिए ठीक है, अब आगे देखिए बेटा, मैंने अपना सॉल्यूशन शुरू किया। Sir let x be equals to five point one two का बार, इसको मैंने इक्वेशन नंबर वन माना। चलो बहुत बढ़िया। अब वही अपना जो पहले करते, मैंने फर्स्ट इक्वेशन में टेन मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, मैंने मेरे फर्स्ट इक्वेशन में टेन मल्टीप्लाई किया तो एल एच एस में भी टेन मल्टीप्लाई हुआ, टेन एक्स, मेरा अब आर एच एस में भी टेन मल्टीप्लाई होगा। तो गाइस देखो पहली गलती बच्चे लोग क्या करते हैं ना, ये इसको देख के टेन मल्टीप्लाई करके क्या बोलते हैं, ये फिफ्टी वन पॉइंट टू बार हो जाएगा। नहीं, फिफ्टी वन पॉइंट टू बार नहीं होगा। तो फिर सर कैसे करेंगे मल्टीप्लाई? अरे बेटा ये एक्सपांशन इसीलिए लिखवा रहा था। अब देखो इसमें अगर आप टेन मल्टीप्लाई करोगे डेसिमल यहाँ जाएगा तो क्या बन रहा है, fifty one point two one two one two one two one two one करके बनेगा। मतलब अपना आंसर कितना हो जाएगा अब ये टेन मल्टीप्लाई होने के बाद में फिफ्टी वन पॉइंट टू बार नहीं, fifty one point two one bar, perfect. ठीक है, इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू मार्क कर लिया। समझा गया ये क्या हुआ है? अब देखो अब अपन लोग क्या करते थे पहले, अपन चेक करते थे कि जो हमारी दो इक्वेशंस बनी है उनका डेसिमल पार्ट सेम है क्या। तो देखिए यहाँ पे वन टू बार, यहाँ पे टू वन बार, तो नहीं सर डेसिमल पार्ट सेम नहीं है। तो अगर आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपको फायदा नहीं होगा। तो सर अब क्या, आप तो अटक गए, अटके नहीं, रुक जाओ। अब क्या करो, अब वापस जो इक्वेशन नंबर वन थी पहले आपने टेन से मल्टीप्लाई कर दिया ना, अब आप लोग हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लो। ठीक है सर, अब हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, तो इक्वेशन वन इंटू हंड्रेड, तो सर एल एच एस भी हंड्रेड से होगा, आर एच एस भी हंड्रेड से होगा। तो एल एच एस हंड्रेड से हुआ तो बन गया hundred x. Sir R H S hundred से जब किया मैंने, तो देखिए अब ये मेरा दो पोजीशन आगे गया है, तब देखो मेरा आंसर कितना आ रहा है five one two point one two one two one two, मतलब five one two point one two का बार, इसको इक्वेशन नंबर थ्री बोल दिया। हाँ सर अब ठीक है। अब क्या सर, अब कुछ नहीं, ढूंढो कोई दो, ये तीन जो इक्वेशंस है हमारी बनी हुई, उसमें से कोई भी दो ऐसी इक्वेशंस है क्या जिसका डेसिमल पार्ट सेम आ रहा है। तो देखिए अपना इन दोनों का सेम था नहीं, ना ही मेरा इन दोनों का सेम है, एक है वन टू एक है टू वन, बट मेरा इसका और इसका सेम है। ओ अब क्या, कुछ नहीं, आपको जो मैं पहले बोल रहा था सर क्या बड़ी इक्वेशन माइनस छोटी इक्वेशन करो, एग्जैक्टली वही चीज़ करेंगे हम लोग। तो मतलब क्या हो गया, equation number three minus equation number one में कर रहा हूँ। तो उसमें क्या हो रहा है बेटा, देखिए एल एच एस में से एल एच एस सब्ट्रैक्ट हुआ एंड आर एच एस में से आर एच एस सब्ट्रैक्ट हुआ। ठीक है, तो देखो एल एच एस अब मेरा क्या बन गया, hundred x minus one x, मतलब बेटा नाइन्टी नाइन एक्स, और मेरा आर एच एस कितना बन गया पाँच सौ सात। समझा ये चीज़? चलिए ठीक है। तो अब आगे क्या, कुछ नहीं, इंप्लाइज एक्स की वैल्यू हो जाएगी पाँच सौ सात बाय नाइन्टी नाइन। देखो अब ये थ्री से डिविजिबल दिख रहा है मुझे, ठीक है ना, पाँच सौ सात को थ्री से डिवाइड किया तो one sixty nine upon thirty three, और फर्दर ये डिवाइड नहीं हो रहा है मेरे हिसाब से तो, तो ठीक है, तो one sixty nine upon thirty three मेरा आंसर आया है। चलिए अब देख लेते हैं सही है या नहीं है। One sixty nine divide by thirty three, देखो five point one two one two one two five point one two बार हुआ है, तो हाँ सर इम्प्लाइज कितना था अपना five point one two bar equals to one sixty nine by thirty three. यहाँ से मेरा हो गया। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है नो डाउट ये वाला, यानी पिछले वाले से सामने थोड़ा है, एक और बार अपन सॉल्व करते हैं इसको पूरा, ठीक है। फिर आपको दूंगा मौका मैं करने के लिए। देखिए क्या किया मैंने, पहले तो 5.12 बार का एक्सपांशन लिखा। अब समझा आपको एक्सपांशन क्यों लिखवा रहा था मैं, समझा आप लोगों को? देखिए जिससे हमको आगे कैलकुलेशंस जो रहते हैं कभी भी कोई भी उसमें मैं काम में आ जाए। अब मैंने इस इक्वेशन को let x be equals to 5.12 bar किया, तो इक्वेशन नंबर 1 मार्क किया। अब देखो फर्स्ट इक्वेशन को मैंने 10 से मल्टीप्लाई किया, देखो ten x is equals to, तो ये यहाँ पे गया तो fifty one point two one two one two one two one यानी fifty one point two one bar हुआ, ठीक है। तो इक्वेशन नंबर 2 बोला, 1 और 2 का डेसिमल एक्सपांशन सेम था, इसलिए इक्वेशन नंबर 1 को ही मैंने अब 100 से मल्टीप्लाई किया, 2 को 100 से नहीं बेटा, इक्वेशन 1 को 100 से, पूरे के पूरी चीज़ हम इक्वेशन 1 पे ही करते हैं। मैंने 1 को अब 100 से मल्टीप्लाई किया, देखिए भी हो गया hundred x is equal to, ये यहाँ पे गया five one two point one two one two one two one two यानी five one two point one two bar, ये थर्ड इक्वेशन। अब देखा जाए तो मेरी फर्स्ट इक्वेशन और थर्ड इक्वेशन का डेसिमल पार्ट सेम था, तो अब मैंने क्या किया, बड़ी इक्वेशन माइनस छोटी, सॉरी, माइनस छोटी इक्वेशन, तो उससे क्या गया सर मेरा hundred x minus one x is equal to five one two point one two bar minus five point one two का बार। तो देखिए ये क्या हो गया, ninety nine x is equal to पाँच सौ सात। तो बच्चा लोग मेरा आंसर क्या हो गया, इम्प्लाइज एक्स की वैल्यू हो गई है पाँच सौ सात बाई नाइन्टी नाइन। मुझे कई बच्चे पूछते हैं सर इसको ऐसे ही छोड़ दो चलेगा क्या, सिंप्लीफाइड फॉर्मेट लिखना है। देखो गाइस अगर आप लोगों का कैलकुलेशन वीक है तब यहीं छोड़ दो, क्या आप फालतू में काटोगे और गलत काट के गलत लिखोगे आंसर, फाइनल आंसर गलत होगा तो आपके मार्क्स नहीं मिलेंगे। यहाँ पर टीचर शायद से मार्क्स आपको दे भी दे फुल, बट अगर आप लोगों को मुझ पे से थोड़ा सा ये है कि सर आपसे सीख रहे हैं कैलकुलेशन सुधार लेंगे, तो प्लीज़ काट पीट लिया करो। तो ये हो जाएगा कितना one sixty nine upon thirty three, तो इम्प्लाइज मेरा हो गया फाइव पॉइंट वन टू का bar is equals to one sixty nine upon thirty three. ये बेटा मेरा फाइनल आंसर हो चुका है। समझा ये चीज़ क्या हुआ है? हाँ, तो चलो अब इसको भी पॉज करो बेटा, खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो, जम जाएगा, इतना कोई प्रॉब्लम देगा नहीं बेटा। Now guys next question, ये वाला आपको खुद से ट्राई करना हो जाएगा, टेंशन मत लो, ठीक है। ये है I think 4.02 का बार, ठीक है। तो गाइस इसको करिए आप लोग पॉज और इसको कर लीजिए आप लोग ट्राई फटाक से एक बार। चलिए सर देखते हैं। तो 4.02 का बार का मतलब होता है 4.020202 चलिए ठीक है, अब आगे क्या, let x be equal to four point zero two का बार, ये मेरा इक्वेशन नंबर वन हुआ। फिर क्या है, मैंने इक्वेशन नंबर वन में टेन मल्टीप्लाई किया है, तो ten x is equal to ये यहाँ गया, तो क्या आ रहा है forty point two zero two zero two zero dot dot dot, forty point two zero का बार हो जाएगा बेटा मेरा आंसर, फोर्टी पॉइंट टू जीरो का बार। पहला और दूसरा मैच नहीं हुआ था, तो ठीक है मैंने फर्स्ट इक्वेशन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया, तो देखिए हंड्रेड एक्स, ये देखो ये यहाँ आ गया, तो four zero two point zero two zero two zero two मतलब four zero two point zero two का बार, ये थर्ड इक्वेशन हो गई। सर अब क्या कोई दो सेम है क्या? हाँ सर हमारा फर्स्ट वाला इक्वेशन और थर्ड वाला इक्वेशन सेम है, तो बढ़िया, तो बड़ी इक्वेशन माइनस छोटी इक्वेशन कर दिया, तो ये देखो hundred x minus one x ने एल एच एस में से एल एच एस सब्ट्रैक्ट किया एंड आर एच एस में से मैंने बेटा आर एच एस सब्ट्रैक्ट किया, तो देखो ये ninety nine x is equal to three ninety eight हो रहा है, इम्प्लाइज एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है बेटा मेरी three ninety eight upon ninety nine. देख लो अगर आपको चेक करना ही है तो कितना three ninety eight divide by ninety nine, four point zero two zero two zero two zero two यानी फोर पॉइंट जीरो टू का बार आया है बेटा अपना आंसर। सिंपल था, बेटर अंडरस्टैंडिंग आ रही है पक्का। जिन लोगों का आंसर मैच कर गया था बढ़िया, जिनका नहीं गया था कोई बात नहीं, एक और क्वेश्चन दूंगा आप लोगों को ट्राई करने के लिए, ठीक है। तो चलिए गाइस इसको पॉज कीजिए और इसको भी एक बार सॉल्व कर लीजिए आप लोग प्लीज़। देखिए next question F I think one point two three पे बार, ट्राई करो बेटा, सिंपल क्वेश्चन है, कोई इशू नहीं आएगा, सॉल्व कीजिए एक बार इसको फट से। चलो देखिए, I hope आप लोगों का आंसर सही आया वैसे। One point two three bar is equal to one point two three two three two three dot dot dot, let x be equals to one point two three का बार, ये इक्वेशन नंबर वन हुई। अब देखो कई बच्चे कहते हैं सर मुझे तो दिख रहा है इक्वेशन वन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूंगा अगर डायरेक्टली मैं, तो मेरे को डेसिमल सेम मिल जाएगा। मेरा बोलना बिल्कुल सही है सर, वैसे ही करेगा। मेरा बोलना है बेटा देखो step by step step by step बढ़ो, अब भी एकदम से आप रजनीकांत मत बनो, अपन धीरे धीरे रजनीकांत बनेंगे बेटा। अपन लोग पहले लो लेवल के बच्चे अभी अपन प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो इसलिए एक हज़ार स्टेप ज़्यादा लिख लोगे चल जाएगा। कि क्या जो आपको नेक्स्ट लेक्चर होगा ना, वहाँ पे अगर आपको स्टेप बाय स्टेप नहीं समझा हुआ है तो वहाँ पे अच्छा खासा इशू आना शुरू होगा। इसलिए मेरा सजेशन ये है कि अभी के लिए आप लोग step by step step by step step by step सीखो। अपना होमवर्क भी जो मिलेगा ना, असाइनमेंट्स भी जो मिलते हैं अगेंस्ट, उसे प्लीज़ प्रॉपर तरीके से पूरा सॉल्व कीजिएगा। आपको स्कूल में शायद वो स्टेप स्किप करवाते होगे, बट आपको स्कूल में स्किप करवाते हैं इसलिए कई बार आपको कंफ्यूजन होता है थोड़े कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन में। आपको जब मैं कल थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन कराऊंगा आपको डिफरेंस दिखेगा ही नहीं, आप फटाफट खुद से सॉल्व कर लोगे। इसलिए प्लीज़ मेरे पर थोड़ा भरोसा रखिए और जैसा मैं बोल रहा हूँ वैसा कीजिए। अब देखिए इक्वेशन वन को मैंने टेन से मल्टीप्लाई किया तो क्या हो गया, ten x is equals to ये आ गया ट्वेल्व पॉइंट थ्री टू बार हो जाएगा।
चलिए ठीक है, इक्वेशन नंबर टू हो गया बेटा। अब क्या, कुछ नहीं बेटा, वो दोनों मैच नहीं किया डेसिमल पार्ट, तब इक्वेशन नंबर वन को मैंने हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया। देखिए hundred x is equals to कितना हो जाएगा, one twenty three point two three bar हो जाएगा। अब देखिए इक्वेशन वन और इक्वेशन थ्री का डेसिमल पार्ट सेम हो गया, तो third equation minus first equation किया बच्चा लोग, तो एल एच एस में से एल एच एस सब्ट्रैक्ट किया एंड आर एच एस में से आर एच एस बड़ा सब्ट्रैक्ट हुआ, तो ये हो गया ninety nine x is equals to one twenty two. तो इम्प्लाइज एक्स की वैल्यू कितनी हो गई मेरी one twenty two upon ninety nine. बच्चा लोग मेरे हिसाब से कट भी नहीं रहा था, इतना मुझे देखना है नहीं कट रहा है सर, तो इम्प्लाइज मेरा क्या था question one point two three bar की वैल्यू गई one twenty two upon ninety nine. किसी को भरोसा नहीं है तो दिखा देता हूँ मैं, डिवाइड बाई नाइन्टी नाइन, देखिए one point two three two three two three two three, समझा आपको? सिंपल डिम्पल। हाँ बेटा जिनका नहीं आया था गलती से भी वो लोग प्लीज़ सॉल्व कर लीजिए। अब गाइस एक और स्टेप आगे बढ़ते क्वेश्चन में, देखो अब आपको जम जाएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, कोई कॉम्प्लिकेटेड भी नहीं है बच्चा लोग ये तो। देखिए जी वाला सब पार्ट अभी तो क्या है four point three two one इन तीनों के बाद एक चीज़ बोलूँ, खुद से ट्राई करोगे मज़ा आएगा, और गलती से आपका सही आंसर आ गया ना बेटा अलग ही आप लोग लेवल पे छा जाओगे, ठीक है। तो एक बार पॉज करके इसको खुद से ट्राई कर लीजिए आप लोग। चलिए देखते हैं अब सोल्यूशन हम लोग। Four point three two one का bar is equal to four point three two one three two one three two one, ये ठीक है। अब मैंने क्या किया, वो अपना let x be equals to four point three two one का बार इक्वेशन वन माना इसको। अब इक्वेशन वन को कैसे मल्टीप्लाई कर देते हैं अपन लोग, टेन से कर देते हैं। इक्वेशन वन इंटू टेन किया तो देखिए एल एच एस में तो टेन मल्टीप्लाई हो गया, आर एच एस में ये यहाँ पे गया, मतलब क्या हो गया forty three point two one three two one three two one three dot dot dot, मतलब आएंगे forty three point two one three का बार। ये बच्चों मेरी इक्वेशन नंबर टू हो गई है। मुझे फट से आप लोग ये बता दो, क्या पहला और दूसरा इक्वेशन का डेसिमल पार्ट सेम है क्या? नहीं है, कोई बात नहीं। तो मैं इक्वेशन वन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, ये बन गया hundred x is equals to, ये दो डेसिमल आगे गया, मैं four thirty two point one three two one three two one three two type बनेगा, मतलब क्या हो जाएगा four thirty two point one three two का बार, four thirty two point one three two का बार, इक्वेशन नंबर थ्री हो गई। देखो क्या वन टू थ्री में से कोई भी दो इक्वेशन ऐसी है जिनका डेसिमल पार्ट सेम है, कोई भी दो नहीं है ना बेटा, तो कोई नहीं, अब और एक स्टेप आगे जाना पड़ा, मतलब वन इंटू थाउजेंड करना पड़ गया। बाप रे, अरे कोई बाप नहीं, फटफट होता है। देखिए ये हो गया thousand x is equal to, देखो ये तीन डेसिमल आगे गया, मतलब four three two one point three two one three two one three two one, मतलब Four three two one point three two one का बार, ये इक्वेशन नंबर फोर हो गया। अब ढूंढो क्या कोई दो इक्वेशन ऐसी है जिनका डेसिमल पार्ट सेम है क्या, फट से देखो। हाँ सर, पहली वाली और चौथी वाली सेम है, तो बस बढ़िया। बड़ा इक्वेशन माइनस छोटा इक्वेशन क्या है, तो देखो ये एल एच एस में से एल एच एस सब्ट्रैक्ट हुआ एंड बेटा आर एच एस में से भी मेरा आर एच एस सब्ट्रैक्ट हुआ है। तब देखिए ये क्या हो जाएगा मेरा triple nine x is equals to four three one seven, ठीक है। तो देखिए एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरी four three one seven the whole upon triple nine सात सात, हाँ ये हो गया। अब देखो वैसे थ्री से कट रहा है, थोड़ा ध्यान से काटना है अपने को, वन सा फोर सा थ्री सा नाइन सा अपॉन ट्रिपल थ्री, ठीक है, ये मेरा आ गया। तब देखिएगा एक बार देखते हैं one four three nine upon triple three, one four three nine divide by triple three, देखो four point three two one three two one three one three two one आ गया। देखो कई बार बच्चे ना ये फॉर्मेट तक सही लाते फिर यहाँ पे कन्वर्जन में गलती करते, थोड़ा केयरफुली करना, और आपको कॉन्फिडेंस नहीं है तो करना ही मत भाई, फालतू में मार्क्स जाए वैसे काम करना ही नहीं अपने। Four point three two one bar की वैल्यू कितनी आ गई one four three nine upon triple three. देखो एक और बार समझा रहा हूँ, इरेज नहीं कर रहा हूँ, यही समझा रहा हूँ। देखो टेन से मल्टीप्लाई किया ये आया, सही, पहले तो एक्स था, ये एक्स था, टेन से किया ये आया, हंड्रेड से किया ये आया, कोई सेम हो ही नहीं पाया, इसे थाउजेंड तक के जाना पड़ा किया, फिर मेरा इसका और इसका सेम आया, फिर बड़ा माइनस छोटा किया और अपना आंसर लाया। देखो जैसे पिछले क्वेश्चन में किया एग्जैक्टली वैसा ही मुझे करना था, कोई बड़ी बात नहीं, ठीक है। तो क्या इसको भी पॉज कीजिए और इसको सॉल्व कर लीजिए, फिर आज का लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखने वाले हैं। चलिए गाइस अब आज का लास्ट क्वेश्चन जो आप लोग ऑब्वियसली खुद से ही ट्राई करोगे पहले, क्या है बच्चा लोग वो वन पॉइंट ज़ीरो फाइव टू इस पे बार, ठीक है गाइस। इसको कर लीजिए, क्या इसको कर लीजिए बच्चा लोग आप लोग पॉज, और इसको कर लीजिए एक बार ट्राई। गाइस देखिए क्या है मेरा, पहले तो मैंने डेसिमल एक्सपांशन देखा वन पॉइंट ज़ीरो फाइव टू का बार, ये one point zero five two zero five two zero five two dot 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 dot, चलिए ठीक है। फिर क्या है, let x be equals to one point zero five two का बार, इक्वेशन नंबर वन, वन को टेन से मल्टीप्लाई किया मैंने, तो ten x is equals to ten point five two zero का बार, सेम नहीं थे। तो इक्वेशन वन को बेटा मैंने हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया, तो देखो hundred x is equals to one zero five point two zero five, नहीं sir one zero five point one zero five point two zero five bar, हाँ ठीक है सर। तो ये हो गया थर्ड इक्वेशन। सर इसमें भी कोई सेम नहीं आया, अब मैंने इक्वेशन वन को थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दिया, तो thousand x is equal to one zero five two point one zero five two point zero five two का बार, इक्वेशन नंबर फोर बन गया मेरा। अब देखो फर्स्ट इक्वेशन और फोर्थ इक्वेशन का डेसिमल एक्सपांशन सेम था, तो बस बड़ी इक्वेशन माइनस छोटी इक्वेशन किया, तो इम्प्लाइज Thousand x minus one x equal to कितना होगा? One zero five two point zero five two का बार minus one point zero five two का बार। तो हो गया बेटा triple nine x is equal to one zero five one, x की वैल्यू हो गई one zero five one upon triple nine. मुझे जितना दिख रहा है बेटा इसमें कुछ कटापिटी हो नहीं रहा है, ठीक है। आप देख सकते हो one zero five one divide by triple nine. हाँ सर देखो one zero one point zero five two zero five two zero five two हो रहा है, वही था मेरा, बस अपना आंसर आ गया one point zero sorry one point zero five two का bar is equal to one zero five one upon triple nine, खत्म। समझा गाइस? हाँ देखिए बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है, बहुत ईजी हो जाता। अब यही अगर मान लो one point two three four five six seven और सब पे बार होता तो भी ऐसे ही करता तो आ जाता, ठीक है। मैं समझ सकता हूँ उसमें बहुत लंबा पड़ता था, बट ठीक है ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन आते नहीं, यहाँ तक कि इस पैटर्न के आ सकते हैं। नेक्स्ट सेक्शन में यानी नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट पैटर्न ऑफ क्वेश्चन देखेंगे, इंटरेस्टिंग रहेंगे वो वाले भी, मज़ा आएगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा अगर आप ये कर चुके हो और इसका होमवर्क जो आपको मिलने वाला है वो भी अच्छे से कर चुके हो, ठीक है। तो गाइस अपन मिलते हैं अब नेक्स्ट सेशन में, ओके। चलिए बाय गाइस।